हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है आरसीबी बनाम केकेआर एंड ये खेला जाएगा एट बेंगलुरु चिन्नास्वामी स्टेडियम। ये हमेशा होता है एक 51-49 वाला मुकाबला, नथिंग टू चूज फ्रॉम। पहला आईपीएल गेम भी इन दोनों ही टीम्स के बीच में हुआ था। उसके बाद एक जो फेमस 49 ऑल आउट भी इन्हीं टीम्स के सामने हुआ था। बहुत सारे एक्साइटिंग मुकाबले हुए इन दोनों टीम्स के बीच। So Virat versus Gambhir, it's that time again. Only mini GLs हमें पता है कि लास्ट कुछ गेम्स कैसे जा रहे हैं। एक गेम में रियान पराग रन करके गए, वही गेम में अश्विन आ गए ऊपर फॉर बैटिंग। उसके पहले वाले गेम में बने अच्छे खासे drop catches and highest IPL score. तो ऐसे गेम्स प्रेडिक्ट करना, आउटलायर्स कहते हैं इन गेम्स को, क्योंकि ऐसे गेम्स आते हैं 1 in 10 games, but last 3 games ऐसे ही चल रहे हैं। सो इट्स इंपॉर्टेंट कि हम अपना इन्वेस्टमेंट वहाँ पे संभाल के करें। हेंस खेलेंगे हम mini GLs in set of games के लिए। एंड मिनी जीएल्स आप ज्वाइन कर सकते हो, 1380 वाली मिनी जीएल, बाकी आपको जो भी मिनी जीएल्स पसंद है। तो ये हुई लीग्स की बात। Exchange22 पे लीडर बोर्ड चल रहा है, अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं। बाय एंड सेल करना है आपको सिंपली प्लेयर्स को। Remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram. Final teams update सब कुछ आपको वहीं पे मिल जाएंगी। एंड अगर आप नए हो चैनल पे तो बेल आइकन जरूर क्लिक करिए एंड इस चैनल से सब्सक्राइब करिए एंड कंटेंट बिल्कुल एंड तक देखिए एंड आपको पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स के साथ बिल्कुल शेयर करिएगा। वेदर रिपोर्ट क्लियर है इस मुकाबले के लिए एंड ये पिच जानी जाती है एज अ बेल्टर। पहले मैच में थोड़ी सी टू पेस थी, ऑल्दो स्टिल रन स्कोरिंग काफी अच्छी थी। 196 का स्कोर यहाँ पे बना था एंड हमने लास्ट ईयर तो इससे भी ऊंचे स्कोर्स देखे थे। तो अगर और भी फ्रेश पिच हुई तो you might be able to expect few more runs. अब बात करते हैं लाइनअप्स की, तो सिमिलर लाइनअप्स यहाँ पे हम एक्सपेक्ट करेंगे दोनों टीम्स की फ्रॉम द फर्स्ट गेम. मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि केकेआर वापस दोनों स्पिनर्स को खिलाएंगी एज इनकी स्ट्रेंथ स्पिन है एंड हमने देखा है कि ये जो दोनों स्पिनर्स है इन्होंने आरसीबी बैटर्स को पहले परेशान किया है। तो काफी इंटरेस्टिंग मैचअप्स है, वो भी हम आगे ही डिस्कस करेंगे इसी प्रीव्यू में। इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड चल रहा है ऑन mymaster11, तो अगर आप स्मॉल लीग्स खेल रहे हैं अभी तो मैं कुछ गेम्स के लिए पॉज कर रहा हूँ, बट जो भी खेल रहा है बिल्कुल ज्वाइन कर सकता है लीग्स। यहाँ पे फर्स्ट प्राइज में है मर्सिडीज एंड बहुत सारे एक्साइटिंग प्राइसेस। अब चलते हैं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की तरफ। तो पहले प्लेयर यहाँ पे विराट कोहली, काफी अच्छे नंबर्स इनके वर्सेस केकेआर, 34 की एवरेज, 861 run and at Bangalore तो एवरेज हमें ऑलरेडी पता है। तो काफी गुड नंबर्स, कुछ इंटरेस्टिंग मैचअप्स है जो हम आगे मैचअप्स वाले सेक्शन में डिस्कस करेंगे। सीरीज लीडर बोर्ड में भी पार्टिसिपेट करना मत भूलिएगा, ये करंट सिनेरियो में और बेटर होगी एज यहाँ पे आप अप टू 25 टीम्स बना के अपनी लीग्स ज्वाइन कर सकते हो। So interesting type of format, थोड़ा जीएल टाइप का फॉर्मेट है एंड कंसिस्टेंसी यहाँ पे रिवॉर्ड होगी। अब बात करते हैं फैफ डुप्लेसी की वर्सेस केकेआर। ठीक ठाक नंबर्स, 35 का average and at Bengaluru 50 plus का एवरेज। लास्ट गेम में फेल हुए थे, बट इस गेम में अगर मिचेल स्टार्क का जो थ्रेट है, अगर ये दोनों खेल जाते हैं स्टार्टिंग में, तो फिर केकेआर की बॉलिंग काफी यहाँ पे हल्की पड़ सकती है on the specific ground. Rajat Patidar recent form काफी खराब, एक मैच में एक ही run versus KKR at Bangalore भी एक मैच में 18 रन, तो फॉर्म इनका काफी इंकरेजिंग नहीं। जीएल्स में ट्राई कर सकते हो, इस पिच अच्छी है for batting, else base team में तो जगह नहीं मिलेगी इन्हें। ग्लेन मैक्सवेल फॉर्म थोड़ा अप एंड डाउन रहा है इनका, एंड सामने वाली टीम में नीतीश राणा है एक लेफ्ट हैंड बैटर, वेंकटेश अय्यर दूसरे लेफ्ट हैंड बैटर, तो इनके सामने इन्हें बॉलिंग मिल सकती है। सुनील नारायण भी ओपनिंग किए थे इन द लास्ट गेम, तो लेट्स सी क्या ऑर्डर में बॉलिंग आती है इनकी। 19 matches 319 run and 4 wickets versus KKR, तो ठीक ठाक नंबर्स एंड बॉलिंग वैल्यू यहाँ पे मिल सकती है। दूसरे प्लेयर है यहाँ पे कैमरन ग्रीन, जिनका एक मैच में एक ही रन बना वर्सेस केकेआर एंड एक विकेट लिया उन्होंने उस गेम में। तो अच्छी पिक बनेंगे ऐसे ट्रैक पे, क्योंकि ज़्यादातर आप 5 से 6 बॉलर यहाँ पे यूज़ करेंगे, तो एक दो ओवर्स करेंगे विद द बैट, ठीक ठाक यहाँ पे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, but spin bowlers definitely threat रहेंगे इनके सामने। अनुज रावत की बात की जाए तो ठीक ठाक फॉर्म में चल रहे हैं, 3 matches 49 run and versus KKR 3 match में सिर्फ 8 रन, तो मैचअप खास रिकॉर्ड नहीं इनका। एंड याद रखिए इनको भी इनकाउंटर करे, करना पड़ेगा 3 जो स्पिनर्स हैं इनके टीम के, तो आसान टास्क तो नहीं रहेगा। एंड कीपर्स अच्छे खासे हैं आपके पास फिल सॉल्ट के फॉर्म में, तो मे बी आप इन्हें एंड दिनेश कार्तिक को सिर्फ जीएल्स में ट्राई करेंगे। महिपाल लोमरोर स्पिन काफ़ी अच्छा खेलते हैं, पेस के सामने भी अच्छे खासे फिनिशर हैं, तो एक अच्छे पिक बन जाते हैं वर्सेस केकेआर। एक मैच में 34 रन, बैंगलोर में ठीक ठाक नंबर्स हैं, 17 का average. Dinesh Karthik versus KKR 17 matches 397 run and at Bangalore 17 का एवरेज। लास्ट दो गेम से काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं, गेम भी अच्छा फिनिश किया इन्होंने, बट ये हो जाएंगे आपके लिए एक जीएल ऑप्शन, क्योंकि बेस टीम में फिल सॉल्ट हो गए आपके वो कीपिंग चॉइस। करण शर्मा की बात की जाए तो really good numbers versus KKR, 14 matches 19 wickets. Last game में मौका नहीं मिला था, बट मयंक दागर को कुछ मार पड़ी थी। एंड याद रखिए ये जो गेम है इसमें लेफ्ट हैंडर्स ज़्यादा है, तो अच्छा चांस है कि मे बी करण शर्मा यहाँ खेल जाए एंड खेलेंगे तो जीएल में आप ट्राई कर सकते हैं। एज ये पिच ऐसी है जहाँ पे बॉलर्स को खासी कुछ मदद मिलेगी नहीं, तो मे बी बेस टीम में ना लेना मुश्किल होगा। अल्जारी जोसेफ काफी मार पड़ रही है in every game, 2 matches 3 wickets versus KKR and 1 match 1 wicket at Bengaluru. Possible है कि रीस टॉपली ने रिप्लेस करे इस मुकाबले में, लेट्स सी क्या होता है। मेरे लिए ये तो काफी 50-50 पिक। सिराज ऑब्वियसली अब तक के बेस्ट बॉलर हैं इनके लिए, 12 मैच में 13 wickets versus KKR and at Bangalore 16 matches 21 wickets. So really good numbers and definitely when bowling first आपको लेना ही पड़ेगा, सेकंड बॉलिंग में आप कंसिडर कर सकते हो अनलेस आपको एक्स्ट्रा बैटिंग वहां पे लोड करनी है।
यश दयाल पावर प्ले में बहुत ही इंप्रेसिव बॉलर, लास्ट गेम में भी एजेस इन्होंने प्रोड्यूस किए एंड पॉसिबल है इस गेम में भी वापस वो चीज़ को प्रोड्यूस कर पाए, स्पेशली क्योंकि सुनील नारायण अब टॉप बैटिंग करेंगे तो एक वो तो जो विकेट है जल्दी वहां पे जा सकता है। लेट्स सी किसकी झोली में वो विकेट जल्दी गिर जाता है। तो ये हुई बात for the Kolkata team, for the Bangalore team. अब चलते हैं कोलकाता टीम की तरफ। यहाँ पे Phil Salt first batter versus RCB, एक मैच में 87 रन एंड एट बैंगलोर 30 का एवरेज, तो ठीक ठाक नंबर्स है। एंड क्योंकि top order top order batter यही है in terms of the keeping section, तो डेफिनेटली आपकी टीम में रहेंगे। Sunil Narine not too great, 18 matches 23 wickets, while वो नंबर्स अच्छे हैं, काफी पुराने रिकॉर्ड्स हैं एंड लेट्स सी कैसे करते हैं यहाँ पे। मे बी आप इन्हें बेस टीम में ले सकते हो क्योंकि ये ओपनिंग करेंगे, मे बी 15-20 रन मार के एक विकेट ले लिया तो आपको फैंटेसी वैल्यू वो हिसाब से मिल जाएगी, but off late with the bat कुछ खास ज़्यादा कर नहीं पाएंगे। वेंकटेश अय्यर 5 मैचेस 111 रन, इनका जो बैटिंग स्टाइल है काफ़ी हाई रिस्क है, चल गए तो चल गए, एल्स कुछ नहीं देके जाएंगे आपको। 11 मैचेस 248 रन, 228 की एवरेज एंड पॉसिबल है कि विद द बॉल भी इनका काम यहाँ पे बन सकता है, एज जनरली ऐसे ग्राउंड पे आपको जितने बॉलर्स हों उतने कम ऐसे टाइप का सिनेरियो होता है चिन्नास्वामी। नीतीश राणा अच्छे numbers versus Bangalore, 14 matches 327 run and at Bangalore भी 32 का एवरेज है, 4 विकेट्स यहाँ पे ले चुके हैं, तो definitely an interesting choice. Maybe मैं इन्हें बेस टीम में फिट कर लूँ, लेट्स सी जब हम आगे टीम डिस्कस करेंगे तो ये पॉइंट पे भी हम आ जाएंगे। Shreyas Iyer definitely a very good pick, form इनका थोड़ा अप एंड डाउन रहा है, 29 का average versus RCB and 29 at Bangalore as well, तो ठीक ठाक नंबर्स है, एक दो कैच लिए, 20-30 रन मार दिए तो आपका काम वहां बन जाता है। प्लस ये हाई पोटेंशियल प्लेयर है, ऐसे टाइप के ग्राउंड पे आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस उभर के आते हैं। रिंकू सिंह ऑफ कोर्स इन्हें आप ड्रॉप नहीं कर सकते जिस तरीके के फॉर्म में चल रहे हैं, 3 matches 70 run and at Bangalore 51 का एवरेज है, तो काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं एंड वापस एक और टॉप फिनिश हम इनसे एक्सपेक्ट करेंगे। Andre Russell 14 matches 396 run and 12 wickets, एक और top captaincy vice captaincy choice क्योंकि एक विकेट एंड 20-30 रन इनसे भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। प्लस ये इंपॉर्टेंट ओवर्स यहाँ पे डाल सकते हैं, हमें पता है कि मे बी स्पिनर्स यहाँ पे पूरा कोटा ना करें। मिचेल स्टार्क अगर इनका सबसे लॉन्ग स्टिंट आईपीएल में कोई टीम के साथ रहा है तो वो आरसीबी के साथ ही रहा है अब तक, एंड अब आएंगे उनके सामने एक मैच में एक विकेट यहाँ पे। एंड मैं कहूँगा कि लेफ्ट आर्म पेस ही एक मेन की थ्रेट है फैफ एंड विराट के लिए, तो ये कैसा बॉलिंग करेंगे इस गेम में काफ़ी उस बात पे निर्भर करेगा। And GL captaincy vice captaincy choice बिल्कुल ये बनेंगे इस मुकाबले में।
हर्षित राणा लास्ट गेम में बहुत इंप्रेस किया उन्होंने, really good lines and lengths and आके विकेट्स लेके गए। डेफिनेटली आप इन्हें कंसिडर कर सकते हो, स्पेशली ग्रैंड लीग्स में, मे बी पहले बॉलिंग करें तो स्मॉल लीग टीम में भी। सुयश शर्मा एंड वरुण चक्रवर्ती दोनों सिमिलर कैटेगरी में आते हैं, मैचअप्स इनके काफी अच्छे, बट पिच इन्हें यहाँ पे सूट करेगी नहीं। बट जो टीम्स में आप रिस्क ले रहे हो मिनी जीएल्स प्राइवेट लीग्स में, वहां पे ये दोनों आप टीम में फिट कर सकते हो जब आप आरसीबी बैटिंग पे वहां पे चांस ले रहे हो। तो ये हुई हमारे प्लेयर्स की डिस्कशन। मैचअप्स की बात की जाए तो Faf du Plessis versus Sunil Narine 53 और 66 एंड दो बार आउट हुए हैं। विराट कोहली सिर्फ 100 का strike rate versus Sunil Narine and Phil Salt मैं अज्यूम कर रहा हूँ रीस टॉपली आते हैं इस मुकाबले में, तीन बार आउट हो चुके हैं। तो जीएल में जब आपको फिल सॉल्ट को ड्रॉप करना है, अगर रीस टॉपली खेल रहे हैं तो वो आपके लिए एक साइन होगा कि मे बी आप कुछ टीम्स में आप दिनेश कार्तिक, अनुज रावत को वहां पे ले सकते हो। While Virat Kohli versus Varun Chakravarthy strike rate काफी कम 91 का एंड एक बार आउट हुए हैं, तो don't be surprise अगर स्टार्टिंग में एक साइड से मिचेल स्टार्क एंड दूसरे साइड से आपको नारायण या वरुण चक्रवर्ती दिख जाए टू एक्सप्लॉइट द मैचअप. तो ये हुई मैचअप्स की बात, काफी इंटरेस्टिंग मैचअप्स यहाँ पे। अब चलते हैं हमारी बेस टीम। तो बेस टीम की बात की जाए, we start with the keeping section. यहाँ पे फिल सॉल्ट एक स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइस आपके लिए बन के आते हैं। बैटिंग सेक्शन से विराट, फैफ, रिंकू सिंह, श्रेयस अय्यर, आप चारों को नहीं छोड़ सकते हो, एटलीस्ट बेस टीम में नहीं, इवन मिनी जीएल्स में ज्यादातर ही आपको कंट्रीब्यूशन करके दे सकते हैं। ऑलराउंडर्स में Andre Russell, Glenn Maxwell and Cameron Green, ये होंगे तीनों टॉप चॉइसेस। रमनदीप सिंह भी अच्छे टच में लगे in the last game, worth considering. Sunil Narine अगर ओपनिंग करते हैं प्लस आप सेकंड बॉलिंग कर रहे हैं तो आपके टीम से छोड़ना इन्हें मुश्किल होगा। बॉलिंग सेक्शन से बात की जाए तो Mitchell Starc and Mohammed Siraj, ये होंगे आपके स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स। एंड ये लग रही है अभी के लिए हमारी फैंटेसी टीम। कैप्टनसी चॉइस होंगे Andre Russell and vice captaincy choice होंगे ग्लेन मैक्सवेल। अब यहाँ पे आप क्या अलग कर सकते हैं, क्या सिनेरियोज में, ये हम डिस्कस करेंगे। तो पहले तो वरुण वर्सेस नारायण एंड वरुण चक्रवर्ती जो नंबर्स है वो हिसाब से विराट एंड फैफ पे यहाँ पे आप चांस ले सकते हैं क्योंकि not too great numbers there. फिर है श्रेयस अय्यर की बारी क्योंकि शॉर्ट बॉल के सामने प्रॉब्लम्स है एंड हमें पता है फॉर्म इनका कुछ खास नहीं रहा है ऑफ लेट, गट फील के बेसिस पे कुछ टीम्स में आप इन पे भी चांस ले सकते हैं टू ड्रॉप हिम। फिर जो टीम्स में यहाँ पे आप इन दोनों बैटर्स पे चांस ले रहे हैं वहां पे आप रजत पाटीदार को बैक कर सकते हो। एज पॉसिबल है कि जब टॉप ऑर्डर जल्दी गिरे तो ये मिडिल ऑर्डर में कंसोलिडेट करके कुछ रन्स दे पाए। एंड सेम तरीके से नीतीश राणा जिनके नंबर्स भी यहाँ पे बहुत अच्छे हैं, स्पिन भी बहुत अच्छा खेलते हैं, तो ये एक पिक वर्थ कंसिडरिंग बनेंगे। ऑलराउंडर्स की बात की जाए तो रमनदीप थोड़ा सा लो आते हैं, इसमें इतना कन्विंस नहीं हूँ कि वापस इन्हें लिया जाए, एटलीस्ट बेस टीम या आपके मेन मिनी जीएल टीम्स में तो नहीं, मे बी एक दो टीम में ले सकते हो आउट ऑफ 20। सुनील नारायण पे आप चांस ले सकते हो when is bowling first, क्योंकि जिस तरीके की बॉलिंग करते हैं ज्यादातर विकेट टेकिंग फेजेस में ये आते नहीं, तो हेंस उस उन पे वो हिसाब से चांस लिया जा सकता है। बाकी आप किन्हें पिक कर सकते हो from the bowling section, Varun Chakravarthy and Suyash Sharma when they bowl second.
Harshit Rana when he is bowling first and Reece Topley अगर खेलते हैं डेफिनेटली उन्हें कंसिडर करिएगा क्योंकि अच्छे खासी पिक ये बन के आ सकते हैं इस मुकाबले में। And captaincy vice captaincy choices की बात की जाए तो ऑल बैटिंग चॉइसेस जो आपके टॉप बैटिंग चॉइसेस पहले चार हमने पिक किए थे वो चारों यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो डेफिनेटली उन्हें आप कंसिडर करिएगा। यहाँ पे मैक्सिमम टीम्स बनाइए and hopefully it's our day and वहाँ पे हमें मिल जाएंगे कुछ अच्छे प्राइजेस एंड फ्री कॉन्टेस्ट भी ऑलरेडी लाइव है, so don't forget to join in. Link है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में mymaster11 का, तो वहीं पे जाके लिंक से जुड़ जाइएगा एंड एंजॉय करिएगा ये मुकाबला। Remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram. जो भी फाइनल टीम्स है, अपडेट्स है, वहीं पे मिल जाएंगी। याद रखिए कि इस गेम में हम खेलेंगे मिनी जीएल्स, उसी पे फोकस करेंगे अब जब तक हमारा वो फ्लो वापस नहीं आ जाए एंड जब तक normalcy doesn't resume in terms of catches and in terms of जिस तरीके के प्लेयर्स यहाँ पे खेल रहे हैं। क्योंकि अगर संजू सैमसन, जॉस बटलर, यशस्वी जायसवाल सारे प्लेयर्स ऐसे जल्दी आउट होके मिडिल ऑर्डर में अश्विन एंड पराग आपके हाई स्कोरर्स हो जाएंगे, वो बहुत आउटलायर सॉर्ट ऑफ चीज़ है। एंड प्रॉब्लम ये नहीं कि ये बात हुई है, प्रॉब्लम ये है कि तीन चार गेम से बैक टू बैक ऐसी रैंडम चीज़ें हो रही हैं एंड हेंस थोड़ा सा इट्स इंपॉर्टेंट कि जब तक नॉर्मलसी वहाँ पे आ जाए हम थोड़ा सा स्पीड ब्रेकर लगा लें। तो यही है थॉट प्रोसेस। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for all your support and thank you so much for tuning in.